तो चला है ये जानने का कि आज 9 बजे के नवरत्न शेयर्स कौन से हैं और इसके लिए चलेंगे शरद के पास। पर शरद, स्टॉक लिस्ट बताने से पहले आप कॉन्ग्रेचुलेशंस भी लीजिए, क्योंकि बर्थडे को आपने खबर बताई थी कि भारत नेट से बड़े प्रोजेक्ट्स मिल सकते हैं तेजस नेटवर्क को और साथ ही एचएफसीएल को, और ये दोनों ही काउंटर्स में एक अच्छी बाइंग हम देख रहे हैं पिछले दो से तीन दिनों में। और एचएफसीएल की, की हम कुछ समय पहले चर्चा भी कर रहे थे, तो वहां पे भी ज़बरदस्त मोमेंटम है शरद।
जी बिल्कुल, लेकिन एक चीज़ और मैं ऐड करूंगा, जब हमारा पहला स्टॉक जो है 361 वेल्थ एसेट मैनेजमेंट, और हमने 6 जून को जो है खबर सेगमेंट में ही बताया था आप लोगों को कि कंपनी जो है नए बिजनेस लाइंस में जा रहे है, और अब जो है न्यूज़ फ्लो भी आ गया है, कंपनी एक्वायर करेंगी ईटी मनी को। 370 करोड़ का ये डील है। लगभग वेल्थ टेक स्पेस ये नया बिजनेस लाइन है जहाँ पे ये आने वाले हैं, और जो ट्रांजैक्शन है वो जो है आप कह सकते हैं वैल्यूड है 12 टाइम्स एफ वाई ट्वेंटी फोर sales के नंबर पे। ये लार्जली कहेंगे तो अट्रैक्टिव लेवल्स पे जो है एक्विजिशन हुई है। Sobha की बात करें तो 2000 करोड़ रुपए रेस करेंगे राइट्स इशू के जरिए, और इंटरेस्टिंगली इशू प्राइस 20% डिस्काउंट पे है। अगर आपको जो है 47 शेयर्स अगर आप होल्ड करते हैं तो आपको 6 राइट्स के शेयर्स मिलने वाले हैं। डेट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे नोट कर लीजिए। 19 तारीख को जो है रिकॉर्ड डेट है जून के महीने में, और ये जो इशू खुलेगी 28 जून से 4 जुलाई तक खुलेगी। नेस्ले के लिए भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ फ्लो है। कंपनी जो है मेंटेन रखी है अपनी रॉयल्टी पेमेंट को अपने पेरेंट कंपनी को 4.5% पे। बाजार का अनुमान था कि ये रॉयल्टी का आंकड़ा बढ़ सकता है, पर ये नहीं बढ़ा है, तो एक टाइप से पॉजिटिव है स्टॉक के लिए। जेंसोल इंजीनियरिंग की बात करें तो 1340 करोड़ रुपए का जो है एक बड़ा ऑर्डर आया है गुजरात ऊर्जा विकास लिमिटेड से। हालांकि एक पॉजिटिव न्यूज़ फ्लोज तो हमने बात की, लेकिन एक नेगेटिव न्यूज़ फ्लो भी आई है, उसमें PTFC फाइनेंशियल सर्विसेज और PTC कंपनीज जो है फोकस में रहेंगे। सेबी ने जो है रोक लगा दी है उनके सीएमडी और जो एक्स पीएफएस एमडी है बोर्ड सीट्स में होल्डिंग के लिए। अब उन्होंने कहा है कि कॉर्पोरेट गवर्नेंस इश्यूज देखने मिल रहे हैं, तो ऑफकोर्स नेगेटिव डेवलपमेंट जो है इन दोनों स्टॉक्स में देखने मिलेगा। आज वोडाफोन आइडिया सबके नज़र में रहने वाला है। आज फंड रेज का जो इंपॉर्टेंट बोर्ड मीटिंग डेट है, जहां पे फंड रेज इक्विटी शेयर्स या कन्वर्टेबल प्रेफरेंस शेयर्स द्वारा जो है कर सकते हैं। कंपनी ऑलरेडी देखा जाए तो 20,000 करोड़ की जो है फंड रेज कर चुके हैं, जहाँ पे दिग्गज नाम जैसे कि G Q G, H D F C mutual fund, S B I general insurance participate किया है। हमारा सातवां स्टॉक रहेगा टाटा कम्युनिकेशंस। यहाँ पे इनके मैनेजमेंट एनालिस्ट डे था। गाइडेंस जो वित्त साल 2027 का तो उन्होंने रीअफर्म किया, उसमें कुछ नया नहीं था। एक्सपेक्टेशन है कि मार्जिन जो है 23 से लेके 25% बढ़ सकती है वित्त साल 27 तक, और आगे जाते हुए अगले जो वित्त साल 2025 में मार्जिन एक्सपेंशन दिखने लगेगा। ब्रोकरेजेस एक थम्स अप भी दिया है, उन्होंने कहा है कि कंपनी जो है दो टाइप का प्ले है, टेलीकॉम प्ले का स्टेबिलिटी मिलता है इनको और आईटी सेक्टर का ग्रोथ मिलता है। तो ये एक विशेष टिप्पणी नुवामा ने भी किया है।
सात स्टॉक्स तो हो गए, लेकिन हमारा आठवां स्टॉक वो है बिग बोल्ड ब्रोकरेज। यहाँ पे बी एन के ने जो है आर्कियन केमिकल्स पे इनिशिएट किया है बाई रेटिंग के साथ, लक्ष्य रखा है एट हंड्रेड एंड सिक्सटी फोर रुपीज़, यानी कि करंट लेवल से चालीस परसेंट तक का अपसाइड पोटेंशियल देखने मिल रहा है। और एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि जो कमोडिटी केमिकल वाले इनके पीयर्स होते हैं उनसे ज़्यादा बेहतरीन इनका जो है रिटर्न रेशियोज है। और अभी इसके वैल्यूएशंस एफ वाई ट्वेंटी सिक्स के ई पी एस के हिसाब से सस्ता चल रहा है, ओवरऑल ऑलमोस्ट थर्टीन टाइम्स, और उसका जो लॉन्ग टर्म एवरेज है वो सेवनटीन टाइम्स है, यानी कि स्टॉक अभी सस्ता है। तो ये आठ स्टॉक्स तो हमने बात कर दी, लेकिन हमारा आखिरी सेगमेंट जो खबर का सेगमेंट होता है, जहाँ पे मैं जो होता है खबर वाले शेयर्स लेके आता हूँ आपके लिए। यहाँ पे आज का खबर है पीडीएस। ये कंपनी जो है टेक्सटाइल के जो बहुत सारे प्रोडक्ट्स होते हैं उसकी आउटसोर्सिंग करता है ग्लोबल ब्रांड्स को लेके। और हमारा खबर यही है कि कंपनी जो है एक बड़ा ग्लोबल एमएनसी ब्रांड के साथ बातचीत चल रहा है और एक बड़ी टाई अप आ सकती है उनकी आउटसोर्सिंग ऑर्डर को लेके। अब ऑफकोर्स ये जो आउटसोर्सिंग ऑर्डर एक्सपेक्टेड है कि ये डील क्लोजर अगले एक से दो महीने में हो सकता है। और हाल ही में पिछले चार से लेके पाँच दिन में जो है स्टॉक में अच्छी वॉल्यूम बाइंग भी देखने मिल रही है और बाज़ार का जो है थोड़ा बुलिश नज़रिया देखने मिल रहा है, क्योंकि इसके जो वैल्यूएशंस है वो भी सस्ते हैं। लगभग आप साढ़े पंद्रह गुना जो है एफ वाई ट्वेंटी सिक्स के पी पे कंपनी चल रही है और जो इंडस्ट्री के इनके पीयर्स हैं वो बीस के ऊपर हैं। तो इस स्टॉक को भी ज़रूर नज़र में रखिएगा, ये आकाश भंसाली बैक्ड स्टॉक है।
ऑल राइट, बहुत बहुत शुक्रिया शरद ये पूरी नौ के नवरत्न शेयर्स हमें बताने के लिए। तो ढेर सारे काउंटर्स हैं जहाँ पे रहेगी नजर।